श्रोताओं नमस्कार। आकाशवाणी वाराणसी से मैं Chandan Singh आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। श्रोताओं, हमारा जनपद काशी सालों से आध्यात्मिक चिंतन का प्रमुख केंद्र रहा है। मंदिरों के इस शहर में चौदहवीं सदी में जन्मे एक जुलाहे ने आध्यात्मिक चिंतन की एक नई दिशा प्रदान की। जी हां, हम बात कर रहे हैं कबीर की, जो इसी जनपद में लहरतारा के एक तालाब में प्रकट हुए थे। हमारे स्टूडियो में उपस्थित हैं Mahant Govind Das जी। आप कबीर प्राकट्य स्थल लहरतारा के प्रबंधन से जुड़े हुए हैं। हमारे स्टूडियो में आपका स्वागत है।
धन्यवाद आप सभी का जो आपने मुझे यहाँ बुलाया।
महंत जी, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि आप हमारे श्रोताओं को अपने शुरुआती दिनों के बारे में बताएं कि आपके शुरुआती दिन कैसे थे, कहाँ आपका जन्म हुआ और आप कबीर से कैसे जुड़े।
मैं मूलतः छत्तीसगढ़ से हूँ और छत्तीसगढ़ में एक उस समय रायपुर जिला था। रायपुर जिला में एक गांव है अहिल्दा, जहाँ से मैं मूल रूप से निवासी हूँ और मेरा माता पिताजी पूरे कबीर पंथ के अनुयायी हैं, उसको फॉलो करते हैं। और साथ ही साथ मेरे माता जी भी काफ़ी कबीर के वाणी को गाते हैं अपने एक लोगों को श्रोता की दृष्टि से और जग जाहिर करते हैं।
हम्म।
और संतों का हमेशा घर में आवागमन रहा है, तो इसका ही प्रभाव रहा कि कबीर का मेरे जीवन में एक बहुत बड़ा प्रभाव रहा, जो संतों के द्वारा, अपने माता पिता के द्वारा।
तो शुरू से ही आपका जुड़ाव कबीर पंथ की तरफ था और आपने ये मन बना लिया था कि आप कबीर पंथ से ही जुड़ेंगे, ऐसा कुछ?
आ, नहीं, मैं तो जैसे मेरे माता पिता है तो बचपन में तो ऐसा कुछ होता नहीं है कि किससे जुड़ना है, किससे क्या होता है, लेकिन एक फैमिली जिस राह में जाते हैं तो एक बच्चे का स्वाभाविक प्रवृत्ति होता है कि उस राह में जाते हैं।
हम्म।
और सन अंठानवे में हम लोग पहले बार काशी आए और उस समय कबीर साहब का छह सौवीं जयंती मना रहे थे और उस कार्यक्रम के थ्रू ही हम लोग एक इस पावन स्थली का दर्शन मात्रा के लिए आए थे।
जी।
और ऐसे ही कार्यक्रम के बाद एक हमारे गुरुजी हुए जो गंगा शरण शास्त्री, जो कबीर चौरा के तेईसवें पीठाधीश्वर हुए, उन्होंने बातों बातों में ही पूछ लिया कि रहेंगे क्या यहाँ, यहाँ पढ़ेंगे लिखेंगे।
हम्म। हम्म।
तो एक हुआ कि रह लेंगे, कोई बात नहीं है, क्योंकि उस समय भी वहाँ कई बच्चे रहते थे, कई छोटे छोटे, और उस समय मेरी अवस्था मात्र दस वर्ष की थी, तो मैं कुछ नहीं जानता।
हम्म।
तो साधु संत और एक कई बच्चे को देखा तो एक स्वाभाविक हो गया, रह गया, क्योंकि और माता जी ने भी सरलता से छोड़ दिए, क्योंकि कहीं गांव में रहेगा तो कहीं इधर उधर खेलेगा, बिगड़ेगा, तमाम चीजें हैं।
जी।
तो उससे तो अच्छा कहीं संतों के शरण में है तो कहीं ना कहीं अच्छा बनेगा, कहीं ना कहीं गलत नहीं के रास्ते में नहीं जाएगा तो कहीं ना कहीं एक अच्छे रास्ते में जाएगा। इस दृष्टि से उन्होंने वहां आश्रम में छोड़ दिए।
अच्छा, हमारे जो जनपद है उसमें कबीर प्राकट्य स्थल जो है उसकी बहुत महत्ता है। निसंदेह ही हमारे बहुत श्रोता हैं जो उसके बारे में जानते होंगे। आप मोटे मोटे तौर पे हमारे श्रोताओं को बता दें कि कबीर प्राकट्य स्थल है क्या।
कबीर प्राकट्य स्थली जहाँ सदगुरु कबीर साहब आज से 625 वर्ष तेरह सौ अंठानवे में पाए गए थे और ज्येष्ठ पूर्णिमा के दिन वहीं पर पाए गए थे। और ऐसा कबीरपंथियों का मानना है कि कमल के फूल पे उस लहरतारा सरोवर में पाए गए थे और वहां से उनको जो उनके पालन करता माता पिता थे नीरू और नीमा, उन्होंने ले आए।
जी।
और उन्होंने अपने जो उनके माता का घर है मड़वाडी जो वर्तमान में भी, और कबीर के पिताजी जो नीमा नीरू का घर वो कबीर चौरा है, तो वहां ले गए।
हम्म।
और ये जब ले गए तब भी उसको एक संशय हुआ कि फर्स्ट गौना में एक शिशु बालक को ले जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं लोग लाज की भय रहा, लेकिन कबीर जी के वो हंसता चेहरा उसको एक आकर्षित किया और उन्होंने सारे चीज को लोक लज्जा को छोड़कर अपने साथ ले गए। और बाद में ही वही उनके पुत्र के रूप में एक आगे बढ़े और समाज को एक नई दिशा का काम किए और समाज में नई जागृति प्रदान। कबीर प्राकट्य स्थली में कबीर साहब का हुआ पावन धरा कह सकते हैं कि जहाँ कबीर पंथ का एक शुरुआत है, लेकिन अभी काफी पिछड़ा हुआ।
हम्म।
जब मैं आया हूँ आज से छह साल पहले करीब वहाँ आया तो देखा, मैं तो कबीर चौरा में था, तो दो साल पहले, उससे पहले भी गुरुजी ने कहा कि आप, मेरा भी थोड़ा सामाजिक जीवन से लगाव रहा, थोड़ी एक तरह से समाज में जुड़े हुए व्यक्ति के छात्र जीवन में भी एक रहा, तो एक लोगों से मिलना जुलना एक रहा, तो बीच बीच में पेपर में या मीडिया में लोगों यानी कि मेरी जो उत्कृष्ट कार्य है तो वो आने लगा, तो उन्होंने कहा कि जाओ एक बार लहरतारा में रहो और देखो वहाँ कुछ कर सकते हो।
जी। हम्म। हम्म।
तो दो साल तो लगा कि वहाँ कोई रहते नहीं, एक पुजारी रहते थे।
हम्म।
मुझे लगा कि कहाँ इतने पचासों की भीड़ से एक अकेले जाकर वहाँ मैं सारे चीज अकेले काम करना पड़ेगा, कोई पूछने वाला नहीं रहेगा। तो दो साल ऐसे ही, लेकिन लगा कि चलें कुछ करें और कबीर साहब की उस स्थली को कुछ आगे बढ़ाने का काम करें।
हम्म।
और धीरे धीरे प्रयास रहा तो लोगों से उस स्थली के बारे में बताया और समाज को जहाँ हर लोगों के विषय में उसको चर्चा किया कि कबीर साहब की जितना नाम है उतना उस स्थली का काम अभी लोगों के बीच नहीं है या उस स्थली का डेवलपमेंट नहीं हुआ।
जी।
तो पहले सबसे पहले तो मैं जो लहरतारा ताल है उसके जीर्णोद्धार के लिए सरकार से, केंद्र सरकार से फंडिंग लिया तो उसमें साढ़े तीन करोड़ रुपया फंडिंग जो लहरतारा ताल को बेहतर रूप से विकसित किया।
हम्म। हम्म।
उसके बाद आश्रम के लिए भी पचास लाख रुपया हमारे माननीय विधायक जी ने उस समय आया था एक मुख्यमंत्री पर्यटन संवर्धन योजना के तहत।
जी।
हमारी कैंट के विधायक है सौरभ श्रीवास्तव जी तो उन्होंने कहा कि इससे बड़ा बेहतर मेरे लिए भी सौभाग्य की बात है कि मैं कबीर के लिए कुछ कर पाऊँ।
हम्म।
तो उन्होंने पहला किस्त उन्होंने दिया और पचास लाख से जो छोटा सा मंदिर था उसको थोड़ा भव्य रूप में बनाने का काम किए।
हम्म।
अभी वर्तमान में भी हम लगातार प्रयासरत हैं कि कबीर साहब की जो प्राकट्य स्थली है वो एक लोगों के बीच में अच्छे मैसेज जाए, उसका समाज में जो लोग आते हैं दर्शन करने तो उसका एक अच्छा प्रभाव पड़े।
हम्म। हम्म। जी।
तो लगातार प्रयासरत हैं और अच्छा कार्य हो रहा है।
इसी से संबंधित मेरा अगला सवाल है, जैसे अगर हम अपने जनपद की बात करें, बनारस की बात करें, तो ये आज पर्यटन का मुख्य केंद्र बना हुआ है। ऐसे में कई पर्यटक हैं, वो प्राकट्य स्थल पर आते हैं दर्शन करने के लिए, तो वहां पे उनको क्या-क्या कुछ देखने को मिलेगा, क्या-क्या सुविधाएं हैं, इसके बारे में हमारे श्रोताओं को आप बताएं।
अभी तो बहुत बेहतर सुविधा नहीं है, लेकिन हमारे लगातार पांच वर्षों से प्रयास कह सकते हैं।
हम्म।
काफी चीज अभी सरकार ने, उत्तर प्रदेश सरकार ने साढ़े छह करोड़ रुपया फंडिंग किया है उसके पूरे आश्रम को डेवलपमेंट करने के, जिसमें हम उसके जीवन दर्शन को प्रदर्शित करेंगे, एक लाइब्रेरी का, और जो यात्री आते हैं उसकी जो मूलभूत सुविधाएं हैं उसको ध्यान में रखते हुए सारी चीज हम डेवलपमेंट करने का प्रयासरत हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और अधिक से अधिक यह कार्य करेंगे कि कबीर के जो चित्र हम प्रदर्शित करेंगे कि व्यक्ति एक कहते हैं ना कि एक फोटो सौ शब्दों के बराबर हो, तो उस कार्य को हम करेंगे ताकि व्यक्ति उस दृश्य को देखकर ही समझ जाए और कबीर साहब के जीवन कैसा था, पूरे उसकी जीवन लीला कैसा था, एक आसानी से समझ में आए कि व्यक्ति आज के समय में व्यक्ति के पास समय नहीं है, तो उस चीज को देखकर ही वो समझ ले कि कबीर का व्यक्तित्व कैसा रहा, कबीर का जीवन कैसा रहा, कबीर ने समाज में क्या काम किया।
जी। हम्म। हम्म।
इसको ध्यान में रखते हुए हम बेहतर कार्य करने का प्रयास कर रहे हैं।
जी। अच्छा, मैं भारत की बात करूं तो यहाँ पे तमाम तरह की विचारधाराएं हैं और अगर कबीर साहब की बात करें तो उनकी भी एक अलग विचारधारा थी। तो जो तमाम विचारधाराएं हैं वो तो बहुत ही विस्तार होकर के बहुत लोगों के मन में बहुत अपना एक अच्छा स्थान बना चुकी है। कबीर साहब की जो विचारधारा है निसंदेह ही बहुत लोगों के मन में वो विचारधाराएं हैं, लेकिन उसका उतने तरीके से जो है विस्तार नहीं हो पाया उनके विचारधारा का। तो इस संदर्भ में आप क्या कुछ कर रहे हैं?
जी, आप सही कह रहे हैं। कबीर का विचार कम नहीं है, कबीर के विचार जन जन तक फैला हुआ है, लेकिन ये है कि केंद्र बिंदु नहीं है, कोई एक जगह ऐसा जगह नहीं है या ऐसा कोई संस्था नहीं है जिसके द्वारा से हम एक बड़ा मैसेज दें कि सब कबीर के जितने भी लोग हैं सब अपने अपने क्षेत्र में काम कर रहे हैं, बड़ी बड़ी संस्था है, लेकिन सब अपने क्षेत्र में ही काम कर रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
ये क्या सार्वभौमिक या सबको इकट्ठा करें, ऐसा कहीं किसी के भावना नहीं हुआ।
जी।
यही कारण है कि लोगों को लगता है कि कबीर के लोग कम हैं। कबीर के कम लोग कम नहीं है। मैं तो देखता हूँ छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, इस सब जगह में बहुत मात्रा में कबीरपंथी और छत्तीसगढ़, बिहार वगैरह में तो कई पूरे गांव के गांव जो कह सकते हैं कबीर के अलावा किसी को पूछते नहीं, ऐसे भी जगह है।
जी। जी।
तो कबीर के लोग कम नहीं, कबीर के लोग काफी हैं। लोगों को ये है कि एक बड़ा कार्यक्रम के माध्यम से पता नहीं चल रहा है कि जो एक प्रचार प्रसार नहीं हो पा रहा है, तो ये कमी है।
जी।
और जैसे कि आज जिस तरह से हम देख रहे हैं कि कबीर प्राकट्य स्थल इतनी पिछड़ा हुआ है, लेकिन इसके अलावा कबीर के नाम पर बड़े बड़े संस्था हैं जो काफी ऊंचे स्तर पे हैं, अच्छे हैं।
जी। अच्छा, कबीर प्राकट्य स्थल जो है उसको लेकर के भविष्य की क्या कुछ योजनाएं हैं, उसके बारे में हमारे श्रोताओं को आप बताएं।
कबीर प्राकट्य स्थली में हमारी जो लहरतारा तालाब है, अभी वर्तमान में करीब सत्रह एकड़ का जो सरोवर है उसको पूर्ण रूप से विकसित करने का हमारा प्रयास है।
हम्म। हम्म।
और इस विषय में मैंने केंद्रीय पर्यटन मंत्री श्री अर्जुन राम मेघवाल जी से मैंने अभी कुछ महीने पहले ही बात किया हूँ, तो उन्होंने स्वाभाविकता कहा कि हम जितना हो सके कबीर लहरतारा सरोवर को डेवलपमेंट करने का प्रयास करेंगे और मेरा बेहतर काम है।
जी।
मेरे पास तो तमाम ऑफर आता है कि तमाम इस जगह में आ जाइए महाराज जी, इस जगह को देख लीजिए, लेकिन मेरा ध्येय है कि कबीर साहब का जो लहरतारा ताल है जो इतने 600 वर्षों से अभी तक पिछड़ा है, उसी का डेवलपमेंट करना, उसी का विकास करना मेरा मात्र एक ध्येय है कि कबीर के बारे में लोग जो जानते हैं या कबीर के बारे में जो पढ़ते हैं, कबीर के जितना नाम है उसको सोचकर आते हैं तो वो चीज कबीर प्राकट्य स्थली में प्राप्त नहीं होता।
हम्म।
इसलिए मेरा मुख्य ध्येय है कबीर प्राकट्य स्थली को एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे लोगों तक पहचान बनाने का।
चलते चलते हमारे श्रोताओं को और क्या कुछ कहना चाहेंगे आप?
मेरा कहना है कि कबीर साहब के एक वाणी है कि ऐसी बानी बोलिए मन का आपा खोए, और को शीतल करें, आप हूँ शीतल हो। तो आप जैसा व्यक्ति के सामने बोलते हैं, जैसा व्यवहार करते हैं, वैसा ही आपको मिलता है। आप जिस तरह का व्यक्ति होते हैं उसी तरह आपकी संगत होता है। आप अच्छे कार्य करें और लोगों के समाज में एक नई दिशा का जागृत करें। कबीर साहब ने अपने लिए नहीं जिया, लोगों को उद्धार के लिए, और यही कारण है कि आज हम कबीर को याद करते। यदि कबीर अपने लिए जीता तो आज हम कबीर को याद नहीं करते। तो आप दूसरे के लिए जीना सीखें, यही मेरा मुख्य ध्येय है, ताकि दूसरे के लिए जिएंगे तो आपके लिए खुद लोग जिएंगे।
Mahant Govind Das ji, आप हमारे स्टूडियो में आए और अपने बारे में और साथ ही कबीर प्राकट्य स्थल के बारे में इतनी सारी जानकारियां हमारे श्रोताओं के साथ आपने साझा की, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।